इस ब्लेटेन के पेश करदा है काका जी वेडिंग मॉल विमन्स एक्सक्लियूजिफ मोती कली चौ मुहला पैलिस रोग हैदरबार पीवियन न्यूज में आपका इस्तखवाल है मैहो मोसन शुरुबात करते हैं हैडलाइन से बीजेपी लीडर दिलिब्धोश के नफरत अंगेस बोल कहा C.E.A. की मुखालिफत करने वालों को यूपी की तरह गोली मारती चाहेगी भैंसा फिर्खावाराना तशद्द्द मौमले में पुलीस ने 25 अफराद को किया गिर अफ्तार पूरे इलाखे में इंटर्नेट खिदमात बंध भेंसा वाकिया अमीर हल्खा जमात इसला में हिंत लिंगना का इजार अफसोस भेंसा जाने से राजा सिंग पर रोग पुलीस ने किया हाउस अरेस्ट इंतिखाबी जलसे से असलती नोवीसी ने कांगरिस से किया मजाईया मतालबा कहा दो हजार रोपैसे कहीं ज्यादा है उनकी खीमत तिलिंगना की गवर्नर ने चेन्नाई में अपने अरकान खांदन के साथ मनाया पंगल कहा तिलिंगना और तमिन नाडू के दर्मियान राप्ते के पुलका करेंगी काम CAA और NRC के खिलाब 18 जनवरी को ईद का बिलाली में होगा जलसे आम चॉइंट आक्शन कमिटी के कन्वेनर मुहमद मुश्ताफ मलिक का ऐलान और अब खबरों की तफसील नफरत और तक्सीम करने की सियास्त करने के लिए मशूर लीडरों वाली पार्टी बीजेपी के एक और नेता ने ऐसा मतनाज़ा बयान दिया है जिसकी मुलक के हर कोशे से मजबत की जा रही है मगरिबी बंगाल बीजेपी सदर दिलिप खोश ने थमगी देते हुए कहा कि सीए के खिलाफ मुझारा करने वालों को गोली मारती जाएगी उन्होंने दवा भी किया कि उत्तरप्रदेश की तरह पबलिक प्रापरटीज को नुकसान पहुचाने वालों को गोली मारती कर अवामी मिल्कित को नुकसान पहुचाएंगे क्या ये आपकी जमीनदारी है हम आपको लाठी से पीटेंगे गोली मार देंगे जेल में बंद कर देंगे भैंसा शहर में दो फिर्खों के दर्मियान पूर पड़े तशद्द के बाद इंटरनेट खिदमात बंद की गई है हैधियादी अखदामात के तौर पर पूरे मुतेदा जले आदलाबाद में इंटरनेट खिदमात बंद की गई है इस मौमले में अब तक 25 लोगों को घरफ़तार भी किया गया है पुलीस के मताबख सीशी टीवी फूटेज की जा रही है और दोनों फिर्खों से खरी 25 लोगों को घराफ़तार किया गया है कल ही निर्मर कलेक्टर ने तशद्द्द से मतासरा अलाकों का दोरा करते हुए मुदालगा एहलकारों को हिदायात जारी की थी भैसा में होने वाले फिर खवाराना तशद्द पर असद्द अविसी ने अवाम से जहां अमन का माहल बनाए रखने की अपील की है वहीं उन्होंने मतालबा किया कि इस अफसूस नाक वाके में जिस किसी का भी नुखसान हुआ हो चाहे वो किसी भी मजभब से तालुक रखता हो उसे मुआफ़ा दिया जाए मैं अपील करूंगा चीफ फिनिस्टर तेलेंगाना से भी कि भैसे में आज जो वाकियात होए वाकाबिल ये मजभब है हम चीफ फिनिस्टर से मतालबा करते के एक एक खातियों के खिलाफ एक्शन लो आप मैंकल राट वर डी जी पी साथ से बात चीट कर रहा था जाबर रहमत के साथ पुलिस गई सुबा में वहाँ पर मगर पुलिस की मौजूदगी में जो नंगा नाच हुआ मैं इसकी मजब्मत करता हूँ और केसी आर चीफ फिनिस्टर से मतालबा करता हूँ कि जिस किसी का नुखसान होए चाहे कोई मजब्ता हो गौर्मेंट उसको कमपंसेशन दे खातियों के खिलाफ एक्शन ले एक-एक अफायर डिस्टर होना गिरफटारी होना और मैं भैसे की अवाम सपील करता हूँ कि मन को पर खरार रखिये मैं हमारी जड़तार माव और बेनों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप भी जलसे में आए निकल कर अपने ओट का इस्तमाल करिए मंदल इसको कामियाब करिए यह आपकी आवाज है असलाम आलेकुम और रहमतुल्लाही बरकातों जमाते इसलाम हिंद तिलिंगाना के सदर हामिद मुहमद खान ने फैंसा शेहर में पेशाय वाकियाद को अफसोस नाक खरार देते हुए शदीद अलफास में उनकी मसमत की और इसे हकूमत और पुलीस की नाकामी खरा दिया उन्होंने कहा कि अगर पुलीस बरवक्त कारवाई करती तो हालात पर खाबू पाया जा सकता था उन्होंने कहा कि ये शर्पसंदों की मनसुबा बंसाज़िश मालु होती है जिसके जरीए वो पूर अमन फिजा को बिगारना चाहते हैं हामेद महुमत खान ने कहा कि अशरार ने ना सिर्फ पुलीस की मौजूदगी में हंगा माराई की और मुसल्मानों के मकानात पर हमले किये बलके मसाज़िद को भी निशाना बनाया और खुरान मजीद की बेहरमती की जानमाजों को नजर आतिश किया और ये सब शहर में पुलीस की बड़ी तेदात में तैनाती के बाद हुआ है जो खाबल अफसोस है उन्होंने वजिर्याला के सियार से फौरी तोर पर खातियों के खिलाफ सक्त कारवाई की अपील करते हुए फौरी तोर पर अमन बहाल करने का मुतालबा किया साथ ही जखमियों के बेहदर इलाज के लिए एक्सग्रेशिया जारी करने और इमलाग के नुकसान की भरपाई करने की भी मांगी उन्होंने आइंदा इस तरह के वाकियात को रोकने के लिए अमली इखदामाद करने की भी अपील की गोशा महल से बीजेपी रुकने से अमली राजा सिंग ने भैंसा शहर में दो तबखात के दर्मियान होने वाली जड़पों पर चलो भैंसा की कौल दी थी राजा सिंग ने भैंसा में पेश आये फिर खावाराना तशद्दत का जिकर करते हुए ये इल्जाम लगाया था कि एक तबखे को निशाना बनाया गया है जिसके बाद हैदरबाद पूलीस ने उने उनके घर पर ही नजर बंद कर दिया राजा सिंग ने फेस्बुक पर एक सलसले में कुछ तसावीर पोस्ट की है वाज़ हो के भैंसा में दो तबखात के धर्मियान होने वाली जड़बों के बाद दीफा 144 नाफिस कर दी गई है इस दोरान तकरीबन 18 मकानात और कई मोटर साइकलों को नजर आतिश भी कर दिया गया था वहीं सीनियर पुलीस उतेदारों समेट मतादिद अफरात जखमी भी हुए हैं अमनोमान की अबतर सुरतहाल को कर्टोल करने के लिए निर्मल सिले में आरेफ और सी आरपी के एहलकारों की दो बटालियों को तेहनाद किया गया है तिलिंगाना की 120 बल्दियात और 9 कॉर्पोरेशन के इंतकाबात के लिए नाम वापस लेने की आखरी तारिख आज मंगल को तीन बज़े दिन खत्म हो गई है रियासिति अलेक्शन कमिशन की जानब से उम्मेदवारों की हत्मी फैरिस्ट जारी कर दी गई है बजा दें के इस माँ की 22 तारिख को बल्दिया इंतकाबात के लिए पोलिंग होगी अंदास में कहा कि मुनिस्पल इलेक्शन के दौरान अगर कांग्रेस वाले उन्हें दो हजार रुपए देते हैं तो ले लो लेकिन पार्टी को ही वोट दो इसके अलावा सुद दी नोवीसी ने कांग्रेस पार्टी से कहा कि वो उनकी खीमत 2000 रुपए से ज़्यादा बढ़ा दें उनकी खीमत कहीं स्यादा है मेरे अजीज़ दोस्तों और मुजरुगों मैं यार्श से दुवारा अपील कर रहा हूं कि बावीस तारीख के दिन अपने के कोट कांग्रेस के लोग इनके पास ज्यादा दौलत है ले लो आप नो प्राबलम मेरी वज़े से मिल रहा ना आपको तो मेरे को खाली ओड़ दो यू जो देरे लो आपने का करने का खाजा का लंगरे लूट के खाओ दबा के लो और मैं तो वरो तांग्रेसीज़ रेट बढ़ाओ मेरी खीमत दो हजार रुपिय नहीं है रेट बहुत ज़्यादा खीमत है ये देते काते इनों देते क्या देते तुम लोग तेलिंगाना में मुनिस्पल एलेक्शन की सरगर्मियां बढ़ती जा रही है ऐसे में मजलिसी तयातर मुस्क्रीन की जानब से निर्मल टॉन में 17 उम्मेदवार मैदान में उतरेंगे हैदरबाद के इलाखे पत्थर गटी के कॉर्परेटर सुल खातरी ने आज निर्मल में मजलिस के 17 उम्मेदवारों के नामों का एहरान किया इस मौगे पर मेदी बढ़नम कॉर्परेटर माजित हुसेन के अलावा दीगर मजलिसी कारकुनान मौजूद थे वाट नमबर 21 से महमत इरफान वाट नमबर 12 से अजिम बीन यहिया वाट नमबर 33 से सलमान शेख वाट नमबर 47 से नाजिया परवीन वाट नमबर 39 से तहियत फिर्दोस वाट नमबर 49 से रफीय अहमद खुरेशी वाट नमबर 40 से हसीना बेगम महमत उस्मान वाट नमबर 41 स मुहम्मद पासित और मनुज़ इत्याद मुस्लिमी ने खानापूर से अपने एक उमिद्वार को मैदार में उतारा है मुहम्मद अखीर है आपके जरीए मुहम्मद अखीर है तेलिंगाना की हुक्मरा जमाद टी आरेस का भी फॉर्म ना मिलने पर एक उमिद्वार ने उसरे उमिद्वार को पी फॉर्म दे दिया गया जिस पर वो काफी मायूस हो गया विज़े ने इसी मायूसी के आलम में अमबेटकर के मुझस्मे के खरीब आज सुबा मिट्टी का तेल अपने जिसम पर डाल कर खुछसोजी की कोशिश की ताहम पुलीस ने उसे बचा लिय तेलिंगाना की गवर्नर तमिलिसाई सुन्दरा राजन ने चन्नाई में वाकि अपनी ख्यामगा पर अपने अरकान खांदान के साथ पुंगल तक्रीब मनाई इस मौके पर उन्होंने खुस्सी पूजा भी की बात अज़ा मेडिया से बात करते हुए रियासती गवर्नर तेलिंगाना और तमिलिनाडू के दर्मियान राप्ते के लिए एक पुल का काम करेंगी ख़वर्नावे में फिला लेंगे एक बर एक मुलाखात होगी इस छोड़े से ब्रेक के बाद